गुड मॉर्निंग चिल्रेन दिस इस यूर भागवत मैडम फॉर सिंपल फिजिक्स कल के वीडियो में कल के लेक्चर में हमने एस्ट्रोनॉमिकल टेलेस्को पड़ा था जिसमें हमने ये देखा था कि अबजेक्टिव लेंस और आईपीस लेंस के बीच में जो फाइनल इमेज बनती है वो इन्वर्टेड बन रही है मतलब कि दूर से आने वाली आपजेक्ट्स की तरफ से जो रेज हैं वो फाइनल इमेज को टेलेस्कोप की हेल्प से इन्वर्टेड बनाती है लेकिन अगर अर्थ के सर्फेस पर दूर रखी हुई किसी आपजेक्ट को अगर हमको देखना है तो ऐसी ही अगर इन्वर्टेड इमेज बनेगी फाइनल इमेज तो हम उसको क्लियरली नहीं देख पाएंगे तो इसलिए इस प्रॉब्लम को सॉल करने के लिए जो नेक्स्ट टेलेस्कोप हमको देखना है देट इस टेरेस्ट्रियल टेलेस्कोप टेरेस्ट्रियल टेलेस्कोप एक ऐसा टेलेस्कोप होता है जो की अर्थ के सर्फेस पर रखी हुई दूर रखी हुई आपजेक्ट की इमेज को उसीत की तरह सीधा दिखाता है ऐसा टेलेस्कोप कहलाता है टेरेस्ट्रेल टेलेस्कोप अब इसमें कंस्ट्रक्शन में यह देखिए यह इसका कंस्ट्रक्शन है सबसे पहले अबजेक्टिव लेंस है तो टेलेस्कोप का अबजेक्टिव लेंस आईपीस के लेंस से बड़ी फोकल लेंस मतलब लाज़र फोकल लेंस और लाज़र एपरचर का होगा इसके सामने object होगी eyepiece lens होगा दूसरे end पर जिसके through eyes से final image देखी जा सकती है अब objective और eyepiece lens के बीच में एक third lens वो भी convex lens होता है L जिसको erecting lens कहा जाता है या field lens कहा जाता है इस तरह से fix किया जाता है इन दोनों lens के बीच में इसका ये use होता है कि यहां से जो rays inverted image बनाती है first objective lens के help से वो ये field lens erect कर देता है और सीधी image बनाता है ये सीधी image इस eyepiece lens के लिए as an object का काम करती है और final image इस तरह से हमको सीधी दिखाए देती है अगर ये object इस eyepiece lens के optical center और focus के बीच में हो तो इसकी erect, virtual और magnified image object की तरफ ही हमको clearly दिखाए देती है तो ये है terrestrial telescope तो ये ray diagram clear है हमको एक बार और अच्छे से देख लेते हैं जो दूर बहुत दूर object रखी है उससे rays आ रही है objective से ये a1, b1 image हमको मिल रही है जो कि obviously real और inverted होगी ये a1, b1 इसके लिए lens, field lens के लिए object का काम करेगी और ये इसकी erect a2, b2 image यहाँ पे बनाता है दूसरी तरफ ये a2, b2 image eyepiece lens e के लिए as an object का काम करेगी और अगर ये a2, b2 इस eyepiece के optical center और focus के बीच में अगर बनती है तो eyes के through ये final image जो कि है a3, b3 वो least distance of distinct vision पर बनेगी अब एक चीज यहाँ पर ये ध्यान देने वाली है कि ये जो field lens है या erecting lens है यहाँ से इसका distance, object का distance इसके लिए ये object है object का distance to f होना चाहिए तभी दूसरी तरफ image उतनी ही size की और उतने ही distance to f पर form होगी so a1, b1 यहाँ से 2f distance पर होता है और उसी तरह से a2, b2 भी यहाँ से 2f distance पर ही होता है यह आपको clear हो गया होगा हमने image formation by convex lens में यह पढ़ा था कि इप the object is placed at 2f, 2f मतलब center of curvature मतलब यहां से यहां तक radius of curvature होगा तो अगर object radius of curvature पर है तो दूसरी तरफ उसकी image भी radius of curvature पर that means 2f पर उतने ही same size की draw होगी so this is all about construction and ray diagram let us find out the magnifying power of this terrestrial telescope अब magnifying power इसके पहले भी हम देख चुके हैं magnifying power का formula आता है m equal to beta upon alpha बोथ angles are very small so can be written as 10 beta upon 10 alpha now 10 beta और 10 alpha हमको find out करना है अब देखी यह alpha है object से बने वाला angle so vertically opposite angle तो इसको हम ले सकते हैं alpha so 10 alpha हो जाएगा a1 b1 upon ob1 और उसी तरह से देखी 10 beta यह हो जाएगा final image से बनने वाला angle so 10 beta equal to हम लिख सकते हैं a2 b2 upon e b2 so यहाँ पर देखी same way चीज लिखा है 10 alpha this 10 beta is this now substituting in first equation equation 1 was this one m equal to 10 beta upon 10 alpha में substitute किया अब यहाँ पर a2 b2 को a1 b1 के साथ में ले लिया और ob1 को हमने ले लिया e b2 के साथ में ऐसा क्यों किया है क्योंकि देखिए a2 b2 और a1 b1 दोनों में क्या relation है a2 b2 और a1 b1 यह दोनों अभी मैंने बताया था कि equal in size होंगे तो a1 b1 equal to a2 b2 हो जाएगा अब a2 b2 above the principal axis है but a1 b1 below the principal axis है तो यह अगर positive होगा तो यह negative होगा so a2 b2 equal to हो जाएगा minus of a1 b1 so यहाँ a2 b2 की भी जगर हमने लिखतिया है minus of a1 b1 divided by a1 b1 as it is o b1 upon e b2 यह cancel हो गया यहाँ पे सिर्फ बचा minus o b1 upon e b2 now o b1 और e b2 क्या है देखिए o b1 this is o b1 so this is focal length of objective क्योंकि object infinity पर है और infinity से object अगर rays आ रही है objective पर lens पर तो उसकी image बनेगी focus पर so o b1 हो जाएगा focal length of objective मतलब f o and e b2 what is e b2 e b2 अब यह जो है a2 b2 यह इसके लिए as an object का का काम कर रही है and towards left है तो यह हो जाएगा minus so अब देखिए यहाँ पर यह minus था already तो यहाँ पर लिख लिए हमने minus f o e b2 अभी हमने देखा minus u e होगा towards left side है दोनो cancel होके m equal to होगया f o upon u e let this be equation 3 now जसे इसके पहले भी हमने देखा था case 1 case 2 हमको लेना पड़ेगा magnification when the final image is formed at least distance of distinct region now the final image is formed by eyepiece lens so we can apply the lens formula for eyepiece lens so 1 upon f e equal to 1 upon v e minus 1 upon u e next step 1 upon v e equal to final image बन रही है deeper least distance पर और eyepiece lens के towards left है so it will become minus d minus u e u e b देखे minus होगा क्योंकि इसके लिए object भी towards left है so minus अभी यह minus minus होगा plus हमको find out करना है 1 by u e की value जिससे के हम इस equation में substitute कर सकें so 1 by u e यहां से हो जागा 1 by f e plus 1 by d अब इसकी value इस equation 3 में substitute करेंगे then we will get this one we can take f e common so magnification equal to होगा f o upon f e in bracket 1 plus f e upon d अब इस case में देखें जो length of terrestrial telescope क्या होगा दोनो length के बीच का distance so length of the telescope o से e तक का जो total distance है उसको हम three parts में divide कर सकते हैं o b1 plus b1 b2 plus b2 e अब o b1 o b1 हो जाएगा focal length of objective lens next b1 b2 हो जाएगा 4f क्योंकि b1 से यहां तक का distance है 2f और यहां से b2 तक का distance है 2f तो दोनों मिलाके हो जाएगा 2f plus 2f 4f b2 से लेकर e तक का distance है u e क्योंकि इसके लिए यह object है तो इस तरह से objective और ाईपीज के lens के बीच का distance मतलब total length of terrestrial telescope in this case will be fo plus 4f plus u e हो जाएगा so fo plus 4f plus u e अब second case देखते हैं when the final image is formed at infinity final image infinity पर form होने के लिए यह जो object है इसके लिए a2b2 वो होनी चाहिए इसके focus पर जब यह object इसके focus पर होगी जैसे यहाँ पर दिखाया गया है तो final image बनेगी infinity पर so इस condition में eye जो है वो relaxed condition में होती that means eye is said to be in relaxed condition eye is relaxed because no image can be seen by the eye so in this condition अब ue क्या हो जाएगा मतलब इसके लिए eye piece lens के लिए object होगी focus पर तभी final image infinity पर बनेगी so यह हो जाए fe की जगह हो जाएगा ue so यहाँ पर देखिए इस condition में fo upon ue की जगह हो जाएगा fe तो magnifying power for case 2 when final image is formed at infinity will be fo upon fe so this is for first condition and this will be for second condition now condition for better magnification अच्छा इस condition में पहले यह देख लेते हैं what will be the total length of the terrestrial telescope बस इस condition में देखिए क्या हो जाएगा fo plus 4f अब यहाँ पर ue की जगह आजाएगा fe so total length of the telescope will be fo plus 4f plus fe now condition for better magnification अच्छी magnification अगर हमको चाहिए तो क्या-क्या conditions होनी चाहिए terrestrial telescope के लिए सबसे पहले तो यह होगा कि fo should be greater मतलब focal length of objective must be greater second fe should be small मतलब focal length of eyepiece should be less so this is all about the terrestrial telescope good day and good bye